स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण सूचना लेकर आए हैं। इस वीडियो में आज हम आपको बताएँगे कि विज्ञापन संख्या उनचास प्राचार्य पद के बारे में और विज्ञापन संख्या 50 असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। इस वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें लिखा है कि उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में विज्ञापन संख्या उनचास के तहत प्राचार्य पद के अभ्यर्थियों का साक्षात्कार व शैक्षिक दस्तावेजों का सत्यापन अभी तक रुका हुआ है। यानी कि जो प्राचार्य पद के लिए जो साक्षात्कार है और उसका जो दस्तावेजों का सत्यापन होना है, वह अभी आपका रुका हुआ है। और इसमें लिखा है कि वही विज्ञापन संख्या 50 के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर पद की लिखित परीक्षा की तारीख तय नहीं हुई है। यानी कि ये जो परीक्षा थी आपकी मई में इसकी स्टार्टिंग थी, लेकिन कोरोना वायरस की वजह से परीक्षा जो है आपकी स्थगित की गई थी। और इसमें लिखा है कि उक्त भर्ती में 2500 के लगभग आवेदन अपूर्ण हुए हैं। यानी कि ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने फॉर्म भरने में कहीं ना कहीं गलती की है, उनकी संख्या है 2500। ये आप ध्यान रखें, ढाई हज़ार के आसपास ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने विज्ञापन संख्या 50 में असिस्टेंट प्रोफेसर भर्ती के फॉर्म में गलती की है। और इसमें दे रखा है कि अभ्यर्थी ने कॉलेज विषय उम्र का ब्यौरा ठीक से नहीं भरा है, उक्त परीक्षा में शामिल करना है या नहीं, यह आयोग की बैठक में तय होना है। आयोग की बैठक की तारीख अभी निर्धारित नहीं हुई है। ये वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर करें ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए। और जैसे ही हमारे पास कोई अगर न्यूज़ हमें मिलती है तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर प्रोवाइड करा देंगे। अगर कोई भी डेट आती है परीक्षा संबंधी जानकारी या कोई अन्य संबंधी जानकारी, इसलिए आप लोग हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अभी हम इसी वीडियो में और इसमें देखेंगे आगे क्या महत्वपूर्ण जानकारी है आपके लिए। तो ये ध्यान रखिए आपकी इस समय जो है उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग में अभी काम जो है इस समय धीमा चल रहा है, जिसकी वजह से कोई भी अभी जानकारी नहीं है कि ये परीक्षा कब होगी।
और इसमें जो अशुद्धियाँ हुई हैं फार्म भरने में, उनकी संख्या है 2500 ऐसे अभ्यर्थी हैं। तो देखिए, इसमें लिखा है कि प्रतियोगियों का कहना है कि कोरोना का प्रभाव कम हो रहा है, ऐसी स्थिति में अन्य भर्ती संस्थानों की तरह उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को अपनी गतिविधि शुरू करनी चाहिए। ये प्रतियोगियों का कहना है। ये जो वाक्य लिखा हुआ है कि कोरोना का प्रभाव कम होने लगा है उत्तर प्रदेश में, इसको ध्यान रखते हुए अब उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग को अपनी जो है तैयारी प्रारंभ कर देनी चाहिए परीक्षा संबंधी। इसमें लिखा है कि ऐसा ना होने पर भर्ती प्रक्रिया पूरी होने में काफ़ी समय लगेगा, वहीं नई भर्ती निकालने का काम भी प्रभावित होगा। तो ये सम, ये जो जानकारी हमें मिली है, यह दैनिक जागरण के माध्यम से हमें जानकारी मिली है। और कोई भी अगर न्यूज आती है तो हम आपको इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर प्रोवाइड कराएंगे। और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी को ये जानकारी मिल जाए। तो ये ध्यान रखिए आपकी, क्योंकि प्रतियोगियों का कहना है कि जल्द से जल्द ये परीक्षा होनी चाहिए, नहीं तो आप जानते ही हैं कि यानी कि 2022 के प्रारंभ में इलेक्शन हो जाएंगे उत्तर प्रदेश में। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम इसी प्रकार की नई नई वीडियो आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराते रहेंगे। धन्यवाद।